हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? I hope you all are good. As you all know कि आज हम क्या करने वाले हैं वो है revolt of 1857, यानी important factors of revolt of 1857। ठीक है, तो जैसा कि आप सबको पता होगा कि जो revolt of 1857 है, it's a very important topic from the modern history of India. ठीक है, और ख़ासकर मैं अगर बात करूं competitive exams की तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहता है। ठीक है, तो इसीलिए मैंने आज इस वीडियो पे थोड़ा सा जो इसके मुतलिक इन्फॉर्मेशन होती है उसको आज हम शेयर करेंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू करने से पहले जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, I would like all of those कि आप जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और जो साथ में बेल आइकन होता है उसको भी दबा दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलेगी। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। revolt of 1857, सबसे पहले जानना होगा कि revolt of 57 जो है इसको और हम कहते हैं first war of first war of independence. ठीक है, तो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किसने इसको कहा था? वो थे वी डी सावरकर। ठीक है, वी डी सावरकर ने कहा था revolt of 1857 को कि जो ये revolt of 1857 है इसको इसने क्या कहा था, क्या कहा था? फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। ठीक है, तो एग्जामिनर ये पूछेगा कि who called revolt of 1857 as the first war of independence, तो हमें किस पे टिक करना है, सीरियसली हमें किस पे टिक करना है, वो है वी डी सावरकर। ठीक है, तो इसने कहा था revolt of 1857 जो है वो है फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। तो दूसरी की अगर हम बात करेंगे यानी the third cavalry of sepoy at Meerut revolted on, तो जब इमीडिएट काज के बने थे, जो जो ये revolt of 1857 था इसके बहुत सारे काजेज थे। फॉर एग्जांपल मैं काज की बात करूं, इसके पॉलिटिकल काजेज थे, इकोनॉमिक काजेज थे, सोशल रिलीजियस काजेज थे, ठीक है, मिलिट्री काजेज थे, लेकिन ये इसके जो मेन काज थे, जो इमीडिएट काज बने थे वो बना था क्या, जो मेरठ में हुआ था, बैरकपुर में, वो बने थे उसके कौन से, यानी एनफील्ड राइफल्स, जो वहाँ पे कार्ट्रिज उनके लिए इस्तेमाल किया जाता था, यानी जो फैट उसके लिए, जो कार्ट्रिजेस के लिए फैट इस्तेमाल किया जाता था वो बने थे इसके इमीडिएट काज। ठीक है, लेकिन वो कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था, बैराक मेरठ बैरकपुर में। ठीक है, लेकिन कब, ऑन 10 मई 1857 को। ठीक है, यहाँ तक समझे आपको। तो चलिए आगे चलते हैं। Mangal Pandey a sepoy of the thirty fourth native infantry killed two British officers. देखिए यहाँ पे हमें क्या याद रखना जरूरी है कि जो mangal pandey थे वो थर्टी फोर्थ नेटिव इन्फेंट्री में काम कर रहे थे, ठीक है, एज ए सिपाही। ठीक है, तो जब रिवोल्ट के काजेस आ गए थे, जब वो मतलब उनके साथ ऐसा बर्ताव किया जाता था इंडियंस के साथ, तो एटलीस्ट जब मतलब जो जवा, जब जवाला बनता है तो उसको फटने में कुछ देर ही नहीं लगती है। इसी वजह से जो कौन थे? जो mangal pandey थे वो क्या, उन्होंने दो ऑफिसर्स को मारा था, एक का नाम था ह्यूसन और दूसरे का नाम था बॉग, ठीक है। इन दोनों को किसने मारा था? वो मारा था mangal pandey ने। लेकिन कब मारा था? ऑन 29 मार्च 1857 को इन दोनों को इन्होंने मारा था, ठीक है। क्योंकि आप सबको पता होगा कि मिलिट्री काजेज भी इसके थे, ठीक है। मिलिट्री काजेज में क्या किया जाता था? डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। किसको? जिस तरह से mangal pandey की मैं यहाँ बात करूँ, जो mangal pandey थे वो किस में काम कर रहे थे? थर्टी फोर्थ नेटिव इन्फेंट्री में। इसी तरह बहुत सारे जो इंडियंस थे वो कर रहे थे ब्रिटिश आर्मी में काम, ठीक है। वो काम कर रहे थे कहाँ पे? ब्रिटिश आर्मी में। तो क्या होता था, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। लेकिन डिस्क्रिमिनेशन किस चीज़ पे किया जाता था? वो की जाती थी on the basis of ranks, ठीक है, on the basis of salary, ठीक है। इन चीज़ों पे किया जाता था इस इन लोगों के साथ, इन लोगों के साथ इन चीज़ों पे किया जाता था डिस्क्रिमिनेशन। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मतलब लेट से कि मैं बताऊँ कि अगर कोई ब्रिटिशर था उसकी जो सैलरी थी वो फॉर एग्जांपल वन थाउजेंड थी एट द टाइम। उसी वजह से मतलब जो इंडियन लोग थे जो काम कर रहे थे ब्रिटिश आर्मी में, तो उनकी भी ऐसी सैलरी होनी चाहिए, सेम सैलरी होनी चाहिए, लेकिन उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता, उनको इस मतलब इसके अकॉर्डिंग मतलब दो सौ या तीन सौ रुपये देते थे, ठीक है। इसी वजह से इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था। तो नेक्स्ट करते हैं William Bentinck abolished sati system on 1829 with Raja Ram Mohan Roy. देखिए विलियम बेंटिक की अगर मैं बात करूं, उन्होंने किस सिस्टम को अबॉलिश किया था? उन्होंने sati system को अबॉलिश किया था। तो मैंने जिन्होंने मतलब मैंने ऑलरेडी इसको डिफाइन किया है कि sati system क्या था, तो पिछले वीडियो में मैंने इसको discuss किया था, जिसने देखा नहीं होगा तो वो जाके प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकता है, ठीक है। देखिए ये sati system क्या था। sati system में क्या होता था? sati system में ये एक्चुअल में क्या था, ये एक रिलीजियस मैटर था। किन का? हिंदूज का। हिंदूज लोग क्या करते थे, देखिए ये फॉर एग्जांपल लेट से कि ये कोई लड़की थी, इसका जो हस्बैंड है, ये फॉर एग्जांपल ये इसका हस्बैंड है, मैं मान के चलूँ कि जो ये इसका हस्बैंड है इसकी डेथ हो गई, ठीक है। अगर इसकी डेथ हो, डेथ हो जाती थी तो जो ये लड़की थी तो इसको क्या करना पड़ता था, इसको इस अपने हस्बैंड के साथ जलना पड़ता था। लेकिन जो विलियम बेंटिक ने, जब विलियम बेंटिक आए तो विलियम बेंटिक ने, विलियम बेंटिक ने कहा कि it is totally injustice with that girl, यानी उस लड़की के साथ ये टोटल नाइंसाफी होती है। तो उन्होंने राजा राम मोहन के राजा राम मोहन राय के साथ क्या मिलके इसको एबॉलिश किया था, ठीक है। लेकिन कब? 1829 में। उसके बाद भी ये एक काज बना था, सोशो रिलीजियस काज ये बन जाता है, ठीक है, सोशो रिलीजियस काज बन जाता है। तो ये भी एक काज बना था जो इंडियंस थे उन्होंने बोला था अब तक तो ये ठीक था, पॉलिटिकल काज भी थे, हैवी टैक्सेशन भी लगाई थी इकोनॉमिक काज में, ठीक है। तो हैवी टैक्सेशन भी लगाई थी हमारी जो हमारे गुड्स है इन पे हैवी टैक्सेशन भी लगाई थी। तो लेकिन तब मतलब वहाँ तक तो ठीक था, लेकिन आप क्या कर रहे थे, आप तो ये हमारे रिलीजियस मैटर्स में भी घुस गए। तो यही वजह थी जो विलियम बेंटिक थे इन्होंने इसको अबॉलिश किया था sati system के, sati system को। उसके बाद क्या हुआ था, उसके बाद उन्होंने क्या किया था इम्पोज, उन्होंने एक एक्ट को लाया था जिसका नाम था widow remarriage act. यानी उसको कब इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था? 1856 में, ठीक है। लेकिन जो ये widow remarriage act था इसको किसने पास किया था? That was Lord Dalhousie, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी की मैं अगर बात करूँगा तो उन्होंने और एक लॉ पास किया था, वो था doctorine of lapse, ठीक है, doctorine of lapse, ये भी याद रखना from the exam point of view, right. तो नेक्स्ट करते हैं, mangal pandey was executed on. देखिए mangal pandey ने जब इन दोनों को मारा था, एक था क्या था उसका नाम, एक का नाम था ह्यूसन और दूसरे का नाम था बाग, ठीक है। तो जब mangal pandey इन दोनों को मारा तो उसके बाद ऑब्वियसली उसको फांसी हुई। जब उसका डेट मुकर्रर किया गया था फांसी के लिए वो था 18 अप्रैल 1857, ठीक है। लेकिन इसको इन्होंने रिड्यूस किया, फिर कब लाया था इसको, आ, कब फांसी दी गई थी mangal pandey को, उन्होंने इसको 10 डेज रिड्यूस किए, लेकिन फिर दी थी 8 अप्रैल 1857 को, ठीक है। ये भी याद रखना from the exam point of view, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Subsidiary alliance was started by, देखिए सब्सिडरी अलायंस जो थे इसको पहले स्टार्ट किया था लॉर्ड वेल्सी ने, ठीक है। लेकिन इस सब्सिडरी अलायंस के तहत उन्होंने एक पॉलिसी को इम्पोज किया था या इंट्रोड्यूस किया था जिसका नाम था non intervention, non intervention policy, ठीक है। कल एग्जामिनर ये भी पूछ सकता है कि who introduced non intervention policy, तो हम सबको पता है कि ये किसने इंट्रोड्यूस किया था, ये किया था आ, किसने, लॉर्ड वेल्सी ने, ठीक है। लेकिन कब किया था, 1798 में। तो नेक्स्ट करते हैं, the rebels of Indian when they came to uh, the rebels of India when they came to Delhi they declare Bahadur Shah Zafar second as their emperor. तो बात करेंगे बहादुर शाह जफर की। तो जब इसकी लहर ऑल ओवर द इंडिया में मतलब फैली गई थी, जो किसकी revolt of 1857 की अगर मैं बात करूं, जब इसकी लहर जब इसकी लहर पूरे इंडिया में फैल गई, ठीक है। तो जो मतलब प्रोटेस्टर्स थे उन्होंने क्या किया, जो इंडियन रेबल्स थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने बहादुर जब वो दिल्ली पहुंचे उन्होंने बहादुर शाह जफर सेकंड को अपना एम्परर माना था, क्या क्या अब बहादुर शाह जफर को अपना एम्परर डिक्लेयर किया था, ठीक है, ये भी याद रखना। फिर मैंने पहले ही बताए थे कि इसमें कुछ काजेज आ गए थे, मतलब पॉलिटिकल काज आए थे इसमें, मिलिट्री काज आए थे, इकोनॉमिक काज आए थे, सोशल रिलीजियस काजेज आए थे, पॉलिटिकल काजेज आए थे, तो इमीडिएट काज और अदर काज भी इसमें थे। तो यहाँ पे मैंने एक और पॉइंट को इंट्रोड्यूस किया है, यहाँ पे मेंशन किया है एक और पॉइंट को, वो है कि इकोनॉमिक काजेज। इकोनॉमिक काज में यह क्या करते थे, ये जो यहाँ के गुड्स थे इन पे मतलब हैवी टैक्स लगाते थे, हाई रेट टैक्सेशन इन पे लगाते थे, ठीक है। यानी इसके बाद उन्होंने क्या किया था, इकोनॉमिक काजेज में इन्होंने क्या किया था, इन्होंने परमानेंट सेटल ऑफ बंगाल को भी इंट्रोड्यूस किया था, यानी परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल को भी इंट्रोड्यूस किया था। लेकिन जो ये परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल था इसको इंट्रोड्यूस किया था किसने, कॉर्नवालिस ने, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लेकिन किसकी रिकमेंडेशन पर, जॉन शोर की रिकमेंडेशन पर।
लेकिन कब किया था? 1798 में परमानेंट सेटल ऑफ बंगाल को, परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल को इंट्रोड्यूस किया था किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लेकिन किसकी रिकमेंडेशन पर? जॉन शोर की रिकमेंडेशन पर। इसके अलावा इन्होंने जमींदारी सिस्टम को भी इंट्रोड्यूस किया था। रोयतवारी सिस्टम को किसने इंट्रोड्यूस किया था? Charles Read and Thomas Munro ने इसको क्या किया था? इंट्रोड्यूस किया था। तो इसके अलावा इन्होंने क्या किया था? इन्होंने इसको महलवारी सिस्टम भी यहाँ यानी महलवारी सिस्टम को भी इंट्रोड्यूस किया था। वो किया था किसने? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, ठीक है। महलवारी सिस्टम मतलब कि मैं यहाँ पे इसकी एग्जांपल क्या लेके चलूँ, आप लोगों ने लगान मूवी देखी होगी, ठीक है। लगान मूवी की मैं अगर बात करूँ जहाँ पे पूरे गाँव को लगान भरना पड़ता था, Mahalwari system is an example of that very movie, ठीक है। महालवारी सिस्टम भी वही तरह का, मतलब पूरे गाँव में, पूरे गाँव को वहाँ पे क्या करना पड़ता था? लगान देना पड़ता था, ठीक है। यानी जो लगान मूवी है वो इसकी एग्जांपल है महलवारी सिस्टम की। इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? इसको इंट्रोड्यूस किया था विलियम बेंटिक ने। फिर अगर हम बात करेंगे इसके सेंटर्स के बारे में, ठीक है, सेंटर्स भी आते हैं इसमें, that is a very important from the exam point of view. पूछे इसमें बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे गए हैं एग्जामों में, ठीक है, JKSSB के एग्जाम में पूछे गए हैं सेंटर्स के बारे में, ठीक है। तो देखिए सेंटर्स कौन कौन थे किसके, revolt of 1857 के। तो अगर मैं बात करूँ दिल्ली की, दिल्ली से कौन लड़ रहा था, ठीक है, दिल्ली की मैं अगर बात करूँ वहां से बहादुर शाह जफर लड़ रहे थे, ठीक है। उसके साथ कौन लड़ रहे थे, आ, कौन, एक मिनट एक मिनट, तो दिल्ली की मैं अगर यहाँ पे बात करूँ तो वहाँ से कौन लड़ रहे थे? वहाँ से लड़ रहे थे बहादुर शाह जफर, ठीक है। बहादुर शाह जफर वहाँ से लड़ रहे थे और उसके साथ कौन लड़ रहे थे? बख्त खान, यानी जनरल बख्त खान उसके साथ लड़ रहे थे दिल्ली से। फिर मैं अगर बात करूँ कानपुर की, किसकी? कानपुर की। कानपुर से कौन कौन लड़ रहे थे? तांत्या टोपे और नाना साहेब, ठीक है। तो नाना साहेब क्यों लड़ रहे थे, इसको भी क्या किया था, ये पॉलिटिकल काज में आते हैं। नाना साहेब जो है ये कहाँ किस में आते हैं, ये आते हैं पॉलिटिकल काज में। यानी पॉलिटिकल काज में क्या किया जाता था, क्या किया था इसके साथ अंग्रेजों ने, इसके साथ क्या किया था, ही वाज द, जो नाना साहेब थे, he was the adopted son of, किसके अडॉप्टेड सन थे ये, पेशवा बाजीराव के, ठीक है, पेशवा बाजीराव सेकंड के अडॉप्टेड सन थे, ठीक है। तो doctorine of lapse के थ्रू जो इसका पेंशन इन्होंने रिफ्यूज किया था, ठीक है। इसको आगे जाके हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे डॉक्टर doctorine of lapse क्या है, ठीक है। तो ये भी याद रखना कि कानपुर से कौन कौन लड़ रहे थे, तांत्या टोपे और नाना साहेब। तो आपके लिए यहाँ पे एक होमवर्क है कि तांत्या टोपे जो था इसका असली नाम क्या था, आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे, ठीक है। तो फिर बात करेंगे बिहार की। बिहार से कौन लड़ रहे थे, यानी बिहार अवध से कौन लड़ रहे थे, बिहार से लड़ रहे थे कंवर सिंह और बेगम हजरत महल, ठीक है। यानी जो बिहार से लड़ रहे थे कंवर सिंह और बेगम हजरत महल, ठीक है। ये दोनों कहाँ से लड़ रहे थे, बिहार और बिहार और अवध से, ठीक है। तो इसके बाद जब इसकी लहर पूरे इंडिया में ऑलमोस्ट फैलने लगी तो अंग्रेज़ों ने सोचा कि हम क्या करेंगे, हम करेंगे सप्रेस इस रिवोल्ट को, ठीक है। तो निकोलसन ने, निकोलसन जो थे इन्होंने दिल्ली में क्या किया, इन्होंने दिल्ली में क्या किया, रिवोल्ट को सप्रेस किया था, ठीक है। उसके बाद कानपुर में किसने किया था, कानपुर में सप्रेस किया था यानी रोका था रिवोल्ट को किसने, वो था कैम्पबेल, ठीक है, लॉर्ड कैम्पबेल। तो फिर बात करेंगे झांसी और ग्वालियर में कौन लड़, मतलब झांसी और ग्वालियर में किसने या सप्रेस किया था, वो थे ह्यूज रोज। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखना है सेंटर्स में, वो है झांसी, ठीक है। Jhansi is a very important from the exam point of view. तो झांसी से कौन लड़ रहे थे, वो थे रानी लक्ष्मी बाई, ठीक है। रानी लक्ष्मी बाई कहाँ से लड़ रही थी, कहाँ से, झांसी से, ठीक है। तो फिर मैंने इस किसकी बात की कि जब रिवोल्ट जो थे, जब ये पूरे इंडिया में फैलने लगा तो इसको सप्रेस कहाँ किस किस जगह पे किया था, किस किस ने। तो मैंने कहा कि निकोलसन ने दिल्ली में सप्रेस किया रिवोल्ट को, कानपुर में कैम्पबेल ने, झांसी में ग्वालियर, झांसी और ग्वालियर में ह्यूज रोज ने, ठीक है। उसके बाद doctorine of lapse को इंट्रोड्यूस किया था। doctorine of lapse को इंट्रोड्यूस किसने किया था, वो किया था लॉर्ड डलहौजी ने। देखिए क्या होता था इसमें, मैं आपको यहाँ पे एक एग्जाम्पल बता के ले चलूँ। तो देखिए क्या होता था इसमें, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई डायनास्टी है, इंडिया में कोई डायनास्टी रूल कर रही थी, जब अंग्रेज यहाँ पे आए थे कोई डायनास्टी रूल कर रही थी, वो अपने मतलब के एंड पे रूल कर रही थी, लास्ट रूलर है इसका। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे बहुत सारी डायनास्टी जो थी वो यहाँ पे रूल कर रहे थे। फॉर एग्जांपल खिलजी डायनास्टी थी कर रही थी, सिलेव डायनास्टी कर रही थी, मुगल डायनास्टी कर रही थी, ठीक है। तो इस तरह बहुत सारे डायनास्टीज यहाँ पे आ, क्या कर रहे थे, रूल कर रहे थे। तो देखिए क्या होता था, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई, मतलब मैं यहाँ पे एग्जांपल लेके चलता हूँ कि कोई डायनास्टी है यहाँ पे ए डायनास्टी, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका लास्ट रूलर था, तो इसके बाद इनका रोल यहाँ पे ख़त्म हो जाता था, ठीक है। ये ऑब्वियसली होना था, मतलब जो इनका लास्ट रूलर होता है उसके बाद जो ये डायनास्टी है वो ख़त्म ऑब्वियसली हो जाएगी, ठीक है। तो अंग्रेज़ क्या करते थे, जो इसका पावर होता था वो सारा पावर किन को ट्रांसफ़र हो जाता था, वो ब्रिटिशर्स की ओर ट्रांसफ़र हो जाता था। यानी जो ये मतलब फॉर एग्जांपल डायनास्टी होती है, जब ये ख़त्म होने को है, कोने को हो जाती है, मतलब जब ये आ, मतलब क्या होती है, इनका जो लास्ट रूलर होता है अगर उसकी डेथ हो जाती है तो इनका जो सारा आ, पावर होता था वो किन को ट्रांसफ़र किया जाता था, अंग्रेज़ों को। तो अगर इनके पास कोई मतलब बेटा होता, कोई मतलब कोई भी मतलब इनका वायरस होता लास्ट में, तो उसको क्या किया जाता था, उसको पेंशन दिया जाता था। क्या दिया जाता था, पेंशन दिया जाता था। लेकिन जो मैंने बात की थी किसकी, नाना साहेब की। नाना साहेब जो थे वो एडॉप्टेड सन थे किसके, पेशवा बाजीराव के। किसके सन एडॉप्टेड सन थे, वो पेशवा बाजीराव के एडॉप्टेड सन थे। तो ऑब्वियसली उसको भी मिलना चाहिए था, लेकिन जो डलहौजी थे उन्होंने पहले ही पॉलिसी इसको क्या पॉलिसी लाई थी जिसका नाम था क्या, doctorine of lapse. तो उन्होंने इसका पेंशन रिफ्यूज़ किया। That is why कि जो आ, नाना साहेब थे वो कानपुर से लड़ रहे थे, ठीक है।
देखिए इसके बाद उन्होंने बहुत सारी स्टेट्स पे कब्जा करना शुरू किया था, लेकिन doctorine of lapse के थ्रू जो पहली स्टेट एनेक्स हुई थी यानी कब्जा जिस पे उन्होंने कब्जा किया था वो थी सतारा। सतारा पहली स्टेट बन गई थी, क्या सतारा पहली स्टेट बन गई थी जिसको अंग्रेज़ों ने कब्जा किया था, किसके अंडर, doctorine of lapse के अंडर, ठीक है। ये भी याद रखना from the exam point of view, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो मतलब एग्जाम क्या पता कि कल एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि who was the first state which was annexed through under, या हम थ्रू या अंडर लिखेंगे थ्रू doctorine of lapse. तो वो कौन सी थी, वो थी सतारा। सतारा पहले स्टेट थी क्या जिसको एनेक्स किया था, एनेक्स्ड किया था किसने, अंग्रेजों ने, किसके तहत, doctorine of lapse के तहत। उसके बाद फिर झांसी को भी इन्होंने इसके तहत किया था, नागपुर को भी, संबलपुर, इस तरह से बहुत सारे स्टेट्स पे उन्होंने कब्जा किया था, ठीक है। तो इसके अलावा और हम बात करेंगे जो बारली थे, मतलब सेंटर्स मैंने की, बहुत सारी की बात की, मतलब मैंने दिल्ली की बात की सेंटर्स के बारे में, कानपुर की बात की थी, ठीक है, बिहार की बात की, झांसी की बात की, ठीक है। तो इसी तरह से जो बारले थे, बारले से कौन लड़ रहे थे, वो लड़ रहे थे खान बहादुर खान, ठीक है। तो ये था revolt of 1857 के मुतलिक कुछ इन्फॉर्मेशन। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिले, ठीक है। इसके अलावा मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।